पिल्कुल जैसे कि आपने का बहुत सारी किताब हैं मैं देख भी रही हूँ जिसमें सबसे पहले लिखा हुआ है देखो दर्शकों की जीरो ओयल थाली यानि की बिना किसी ओयल के आपको कुकिंग कर दी है पूरा प्रोसीजर इस पे दिखाया गया है कि आप किस तरीके से बि देदा नहीं बन सकता इसको हम लोग बोलते है माइंड सेट माइंड सेट का क्या मतलब है कि लोगों के दिमाग में बैठ गया है कि तेल बनाएं डालेंगे तब ही उसका स्वाद आएगा पर जब कि आप रैक्टिकली डाल के देखे लॉजिक देखे कि तेल का कोई स्वाद नहीं होता है ये एक दिमाग में छोटे से बैठावा है कि तेल डालेंगे एक लेडी को मैं अगर बोलू तेल नहीं डालना तो पहले बोलती है इतना डालूँगी फिर बोलते हैं नहीं एक बुन भी नहीं डालना भूल इतना डालूँगी फिर बोलते हैं नहीं डालना भूल ये समय लिजए आपको तेल का जरुवती नहीं है माइंड सेट को बदलिए क्योंकि स्वाद सेम टू सेम है मैं जब खाना पहले पहले बना के खिलाता था मेरे पेशेंट आके बोलते था है सर होई नहीं सकता है ये बीना तेल के इसमें जरूर तेल डाला होगा बीना तेल के बॉयल्ड होता है अचा अगर लेडी को ज़्यादा जिद करो ना कि आप तेल डाल नहीं मत तो वो क्या करती है वो पूरे मसाले हटा देती है क्योंकि उनके दिमाग में बैठ चुका है मसाला भूनना सिर्फ तेल में होगा और तेल नहीं है तो मसाले भी नहीं है तो फिर उबलावा खाता है अचा मरीज जिन्दगी भर वो उबलावा सबजी खाता है और डॉक्टर को गाली देता है गलती वाइफ की है और गाली डॉक्टर खाए तो यह समय लिजे एक प्रॉसेस खराब हो गया था अब हम इसको रेक्टिफाई किये है कि तेल पूरा बंद कर द हमने थाली की जिरो ऐल थाली है हमारी बुक जिरो ऐल नमकी ने इसमें पकोड़े कचोड़े समोसा हर चीज हम बना सकते हैं कचोड़ी पकोड़े और उसके संग हम डेर सो तरह के मिठाईयां डेर सो तरह के साउथ इंडियन डिसेस और जिरो ऐल थाली इस तरह से हमने तमाम समान बना दिया बीना तेल के बस कंसेप्ट यह है कि मसाले होंगे हर चीज होगा भूनावा होगा स्वाद सेम होगा तेल नहीं होगा बलकुल कहीं न कहीं यह सुनने में काफी इंट्रेस्टिंग लग रहा है डॉक साब कि सभी कुछ उसमें सिर्फ और नहीं है जो कि हमारे शरीर को नुक्सान पहुंचाता है हाट पेशन के लिए वाकी काफी नुक्सान दे होता है चलिए अभी यह कॉलर यूपी से हमारे साथ उनका सवाल भी जानते हैं हाँ बते है हाल वाकी कुछ डिफरेंस है या आपके अकॉर्डिनली यह वी नहीं की तरह सारे OIL बराबर है याद रखेगा सारे OIL का नाम Triglyceride है, तो कोई भी डाल, तेल डालो Triglyceride ही है, एक बात, बहुत common sense की बात समय लिजे, यह आप देखें, पानी की bottles होता है, एक में बिसलरी लिखा होता है, में खिलली लिखा होता है, तो यह जो पानी के company बलग, अलग, अलग है, पर अंदर content, same है, same with the oil, all are Triglyceride, खाली company अलग है, सफोला, करनोला, अधा, रासन रॉप, मून रॉप, गोल रॉप, यह जितने, सोयाबी नॉइल, और अलीव उइल, जिंजली उइल, और राइस ब्रान उइल, यह सारे oil का एक ही नाम है Triglyceride, और आप देखिए, एक 3-4 तरे के सबजी बना लीजे, और हर oil के एक-एक सब्जी बनाई है, स्वाद में कोई फरक नहीं होगा, क्योंकि वो तेल का स्वाद होता ही नहीं है, और सारे तेल बराबर है, तो कोई भी तेल अच्छा नहीं है, इनके बहुत सारे नाम होते हैं, आप सुने होंगे, saturated, polyunsaturated, monounsaturated, इसका भी कोई खास difference नहीं है, आप से बातचीत करना चाहूंगी, आपने कहीं नहीं कहीं यह बिल्कुल क्लियर कर दिया है, इसके बातचीत करने की जरूरत है, हमारा स्वाद वही रहेगा, हमारे खाने का जो तरीका है, वही रहेगा, सिर्फ प्रॉसेस खोड़ा सा अलग हो जाएगा, चले फिलाल छोड से ब्रेक के बाद बहुत जल्द हाजिर होते हैं, आप बने रहे हैं हमारे साथ, ब्रेक के बाद आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे कारेक्रम सावल में, आप सभी दिर्शकों को बताना चाहती हूं कि अगर आप डॉक्साब से डारेक्ट अपॉइन्मेंट लेना चाहते हैं या फिर जो डिफरेंट डिफरेंट सिटीज में डॉक्साब के कैम्प लगते हैं उनको जॉइन करना चाहते हैं तो उसके लिए पूरा डीटेल सारे नमबर्स आप अपने टीवी स्क्रेन पर देख स रखते हैं डॉक्साब कारिक्रम को आगे बढ़ाते हुए हमारे साथ अभी एक कॉलर जो जुड़ चुके हैं पहले उनका सवाल जानते हैं जो कि डैली से हमारे साथ हैं अच्छा था तो मैं उनके बताय हूए तरीके पर चल रहा हूं जी मैं जीरो आयल पर हूं जी मैंने आज तक कोई भी ऐसी चीज ने खाई जो मेरे को और से प्रब्लम करें आप कमफर्टिबल है जीरो एल खाना से आपको एड़ेस्ट होगी है पूरा जी बहुत बढ़ी है जी बताएं हले हो जी शर्मा जी सुन पा रहे हैं आप हमें जी बताएं अभी क्या कहना चाहते हैं आप इसकी साथ है कि मैंने जो मैंने जो मैंडिशाइन खा रहा हूं उसमें एक एंजी स्पैन है और टू-पॉइंट फाइएंजी स्पैन है और एक मेरी वी-पी की टैबलेट है एम लड़र्स एटी मैं ये तीनों बारा साल से खा रहा हूं मैं ये इनको बंद करना चाहता हूं तो मुझे क्या करना चाहिए मैं मैंने आज से कोई एंजियोग्राफी वगारा कुछ भी करवाया मैंने अभी तक देखिए बारा साल से आप इस पूरे प्रोसेस को फालो कर रहे हैं तो एक बहुत बढ़िया बात है कि बारा साल में आपको कोई दिक्कत नहीं हुई है और सिर्फ तीन दवाई से आपका मैनेज हो रहा है तो एक बहुत बढ़िया बात है सर्माजी और यही मैं बोलूँगा बारा साल में तो लोग तो हार्ट के पेशिंट्स को बोलते हैं बई एक साल छे मेने में आपके कल तक हार्ट इटाइक हो जाएगी तो बारा साल आप अच्छे हैं तो सोचने की जरूरत नहीं है आपकी बहुत मिनिममम दवाईया चल रही है और इनको भी अगर कम करना है तो आपका ब्लड पेशर का रिकॉर्ड ले आई है और लिपिट प्रोफाइल का पूरा रिपोर्ट लेके आई है और अगर आप जाते हैं तो आगे हम लोग इसको एसस कर सकते हैं आपकी ब्लॉकेज है कि पहले तो तार घुसा के अंजिगराफी होती थी अब बीना तार के अं होंगे जो 12, 13, 15 साल से हमारे संग जुड़े वे और उनको ऑपरेशन या बाइपास एंजिव प्लास्टिक की जुड़ती नहीं पड़ी है जो बलकुर शर्मा जी जैसा कि आप फॉलो कर रहे हैं डॉक्टर चाजेर की पूरी गाइडलाइन को बहुत ही अच्छी बात है कि पुछले 12 सालों में आपको किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है और जो मेडिसन को आप बंद करना चाहते हैं तो उसके लिए आप एक बार डॉक्स आप से अपॉइंट्मेंट ले सकते हैं अपना चेक अप करा सकते हैं और उसके बाद वापस से आप ये जान स सकते हैं कि आपको कौन सी मेडिसन कॉंटिन्यू करनी है और कौन सी मेडिसन कॉंटिन्यू नहीं करनी है डॉक्स आप एक और कॉलर हमारे साथ हर्याना अंबाला से जोड़ चुके है राजेंदर जी उनका सवाल भी जानते हैं हाले घ्र नमस्कार जी नमस्कार बाता है क्या सवाल आप राजेंदर मोर्ण शर्मा बुल रहा हूं जी अंबाला कैंट से जी जी डॉक्साव डॉक्साव मेरी मिसित के मैं अभी अंजिग्राफिक राइटी थी उनकी ये में रानपा में जी तर उनकी जो रिपोर्ट है उस और आप यूज इस अंब उन्होंने क्या बूला आपको ऑपरेशन या स्टेंट लगाना इंगानी माइक मायो कार्डियल रिवेस्टियुलराइशन हां ठीक है ठीक बात है तो अब जो मिसिस के उन्हों से करा था एंजियोग्राफी की थी तो उसमें एक तो वहां पर ओल्मा जैसा बन गया जी काफी तो ये एंटीबाइटी को गयरा दिये उन्हें तो काफी काम है देखिए ये एंजियोग्राफी की एक साइड एफेक्ट है हिमाटोमा ब्लेडिंग हो जाना ये बहुत कॉमन सी बात है इन्फेक्ट बहुत लोगों की जान भी जाती है तो एंजियोग्राफी के मैं तो खिलाफ हूँ पर अब आपकी एंजियोग्राफी हो गई है और एक कम्प्लिकेशन के साथ आप है अब दुबारा एंजियोप्ल ब्लॉकेज है तो नैचुरली थोड़ी जादा ब्लॉकेज है तो इसको हम लोग सॉल्ब करेंगे खान पीन रहन से दवाईयों से और अगर जरुवत हो तो वो नैचुरल बाइपास और बायो केमिकल क्लीनिंग भी कराया जा सकता है तो आप एक बार हमारे सावल से कॉन्ट करेंगे और विल सॉल्ब यो केस डोंट गो फ़र अबाइपास तेडियो रेंग लगाता है हम डाइट की बात करेंगे अक्सर यह समझा जाता है कि हमारे शरीर को ऑईल की कोई रिक्वार्मेंट होती है और यह भी खाजाता है कि जॉइंट को तो अगर और ना मिले तो उनम काते हैं एक ग्राम तेल होती है सौ ग्राम में अगर गहूं काते हैं उसमें एक परसेंट तेल होता है अगर हम डाल खाते हैं पांच परसेंट तेल होता हर फ्रूट्स में हर वेजिटेबल में कुछ ना कुछ तेल डाल के रखा गया है भगवान के तरफ से हमारी जरुवत तो उसी से पूरी हो जाती है, आप ये सोचिए, भगवान ने तेल के फैक्टरी नहीं बनाई थी, भगवान ने हमें बनाया था, पेड़ पौदर को बना दिया था, दोनों की बंदोबस कर दी थी, तो तेल अलग से कोई डालने की कोई जरुवत नहीं थी, तो ये तेल की फै हो गया है तो तेल से joint का कोई संब्द नहीं है एक मन में है कि वही तेल से joint हिलती है पर वहाँ साइनो वियल fluid होता है उसमें fat नहीं होता है तो वह आपकी body अपने आप बनाएगी अगर आप मोटे चलिए ओयल का कोई बाडी में जरुरत नहीं है अलग से भगवान ने हर खाने के अंदर तेल डिया है बहुत कुछ है हमारे लिए कोई डरनी की जरुरत नहीं है बलकुल दर्शकुर जैसा की डॉक साब ने बोला कि हमें अलग से कोई भी रिक्वार्मेंट नहीं होती है तो इ किरो आइल कुकिंग की जो हम बात कर रहे हैं वो सिर्फ और सिर्फ हार्ट पिशन के लिए है या बाकी एक नॉर्मल परसंट को भी यही फॉलो करना जाए देखे आज का जो जमाना है किसको ब्लॉकेज हो रहा हमें नहीं पता तो नॉर्मल आदमी सोचतरा मेरे पर ब्लॉक को अलग से तेल की जडूरत नेए क्योंकि ग्रोध बंद और जाती है 20 साल का भी प्लान बना लें 20 साल के बाद आप कोई तेल की सेवन करने ज़रूरत नहीं है चाहãy हाउचे के पेशन्ट हो या नहो और अगर ऐसा करें तो हाउच के पेंदे टाइबिआट नहीं कर वापन लोगों को बोलूँगा चलो 90% फॉलो करो घर पे तो 100% करो कहीं जाओ पार्टी वाटी में तो थोड़ी बहुत लेलो पर हाट के पेशन के लिए मैं वह भी मना करता हूँ मैं बोलता हूँ पार्टी जाएंगे हमारी किताब है 201 टिप्स उन अहर उसमें सारा डीटेल है दर्शे को एक बार फिर वक्त हो गया है आप सभी से विदा लेने का आज के कारिक्राम में बस इतना ही और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप इस गाइडलाइन को फालो करेंगे और अपनी सेहत का खयाल रखेंगे मुझे भी दीजे आ गया नमस्कार